क्या आप WhatsApp का यूज़ करते हैं और WhatsApp में आपको fonts को bold, italic, strike through करने की जरूरत महसुस होती है तो इस वीडियो को enter देखिएगा चैनल पर ने हो तो करने सब्सक्राइब and hit the bell fonts को bold या italic करने से आप किसी बात पर ज्यादा जोर या कम जोर दे सकते हैं यदि आप official काम के लिए WhatsApp का यूज़ करते हैं तो आपको ये चीज़ा जादा बहुत जरूरी है आईए WhatsApp पर चलते हैं और fonts को bold, italic, strike through करना सीखते हैं WhatsApp में हैं हम चलिए अब हम यहाँ पर चार तरीकों से लिखेंगे और देखेंगे कैसे आप अलग-अलग चीज़ों का यूज़ करके आप जो भी लिखना चाहते हैं उसको अलग-अलग तरीके से कैसे express कर सकते हैं सबसे पहले हम simple तरीके से लिख लेते हैं subscribe देखिए यह हमने subscribe लिखा हुआ है चैनल पर नहीं हो तो please subscribe करिएगा ठीक है अब हम इसी को bold में लिखते हैं bold में लिखने के लिए आपको दबाना होगा star को देखिए यह आगया star इसके बाद हम लिखते है subscribe फिर से z को में दबा के रख रहा हूँ तो देखिए star बन किया जा रहा है और यह लिख गया है यहाँ पर अब देखिए यह bold हो गया है ठीक है अब हम italics में लिखते हैं italics में लिखने के लिए हमको underscore को दबाना होगा यहाँ पर दबाईए यह underscore का sign इसके बाद हम लिखते हैं यह देखिए यह लिख दिया subscribe ठीक है यह दबा दिया देखिए यह italic में हो गया है अब हम stripe through का use करेंगे stripe through याने के बीच में से line कटी हुई रहेगी उसके लिए पर tilde का use कर दबाएंगे इसके बाद इस वाली की को दबाएंगे यह आ गया हमारा tilde ठीक है अब हम यहां लिखते है subscribe फिर से tilde को दबाना होगा देखिए वापस दिल्डा लग गया है और यह बनेस को send कर गया है देखिए यह ऐसा बीच में से line कटी हुई आ गई है ठीक है एक तरीका औ और मैं आपको दिखाता हूँ इसके लिए आपको जाना होगा यहां फिर इसे दबाएंगे इसके बाद यह जो बैक वाला है इसको दबाना पड़ता है तीन बार ऐसे फिर लिखते हैं सब्सक्राइब इसके बाद फिर से यह बैक वाले को तीन बार लिखना पड़ेगा देखिए font change हो गया है ओके friends अब मैं आपको दिखाता हूँ यदि group में आपका जो भी group है group में आप किसी particular विक्ति को कोई message भेजना चाहते हो तो उसके लिए क्या करते हैं इसके लिए हम group में चलते हैं सबसे पहले देखिए group में हैं हम यदि group में आप किसी खास विक्ति को कुछ बोलना चाहते हो तो उसके लिए हमें यहाँ पर add sign का use करना होगा यह देखिए जैसे ही हम add को दबाएंगे तो group में जितने भी लोग होंगे उनके नाम ऊपर आ जाएंगे इसके बाद आप उस particular contact को दबाएएगा देखिए वो contact ऐसा नीला नीला यहाँ पर आ जाएगा बनके इसके बाद आप जो भी लिखोगे तो उस खास विक्ति को उसमें mention हो जाएगा कि इस विक्ति को यह बात बोली गई और सब के नए अपडेट के बारे में जानने के लिए इस वारे वीडियो को देखिएगा वीडियो को लाइक और शेर कर दें make sure कर ले कि आपने चैनल को subscribe कर दिया है साफ में पहला आइक को नवाना बिलकुल ना भूले ऐसा ही useful वीडियो future में देखने के लिए मिलते हैं एक नए वीडियो में thank you so much keep learning